हेलो my dear friends, मैं असीम आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आज हम डिस्कशन करेंगे उज्जायी प्राणायाम के बारे में। ये प्राणायाम करने से गले से संबंधित बीमारियाँ दूर होती हैं, जिसमें मुख्यतः थायराइड की प्रॉब्लम है। थायराइड की प्रॉब्लम इससे दूर होती है। यदि आपको रात में खर्राटे आते हैं तो भी इसको करने से आपकी ये समस्या दूर हो सकती है। यदि आपको टॉन्सिल्स की बीमारी है तो भी इसको रेगुलर करने से वो भी दूर हो सकते हैं। इसलिए आइए उज्जायी प्राणायाम के बारे में जानते हैं। उज्जायी प्राणायाम में जो हम सांस लेते हैं तो गले की जो मसल्स हैं उनको हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उनको हम सिकोड़ते हैं और उसके बाद सांस इन्हेल करते हैं। उसके बाद सांस इन्हेल करने के बाद थोड़ी देर हम उसको होल्ड करते हैं और फिर होल्ड करने के बाद हम अपनी राइट नॉस्ट्रिल्स को बंद करते हैं और फिर उस सांस को लेफ़्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करते हैं। आइए इसको करते हैं। अब हम सांस लेंगे और गले की जो मसल्स हैं उनको कंट्रैक्ट करेंगे, उनको सिकोड़ेंगे और एक तरह की आवाज़ उसमें से निकलेगी, जैसे अब इसको होल्ड करेंगे। अब राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे और लेफ़्ट से एक्सहेल करेंगे। एक बार फिर लेंगे और गले की मसल्स को सिकोड़ेंगे, होल्ड करेंगे, राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे और लेफ़्ट से एक्सहेल करेंगे। ये प्राणायाम रेगुलर करने से आपके थायराइड की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और अगर खर्राटों की आपको कोई समस्या है तो वो भी दूर हो जाएगी और टॉन्सिल्स की समस्या है तो वो भी दूर हो जाएगी। इसलिए ये बहुत ही चमत्कारिक प्राणायाम है थायराइड के लिए। और थायराइड की वजह से लोगों में ओबेसिटी हो जाती है, उनका वेट बढ़ने लगता है, तो वो इसको करने से उसको भी हम रेगुलेट कर पाते हैं। आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। यदि हाँ तो इसे लाइक और शेयर करें और यदि मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। Thank you very much friends.